ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी की महान पुस्तक जीना सीखो से। अध्याय दो, तुम्हारे भीतर अनंत शक्ति छिपी है। अब हम इस कड़ी के शेष भाग को सुनेंगे। अहम भाव के पीछे निहित एकता। अहम भाव के पीछे निहित एकता। मैं के स्वरूप तथा गुण की व्याख्या इस प्रकार की जा सकती है। एक, परम सत्य या ब्रह्म अर्थात सच्चित आनंद, मैं का वास्तविक रूप। दो, अचेतन प्राणिक क्रियाएं। तीन, व्यक्तिगत चेतना यानी इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस। चार, मन तथा शरीर। एक, परम सत्य या ब्रह्म आकाशवत सर्वव्यापी और सबका प्रकाशक है। यही सर्वव्यापी चेतना रूप सच्चिदानंद वह परम तत्व है जो शाश्वत, अक्षय तथा अमर है। यही सर्वव्यापी चेतना रूप सच्चिदानंद वह परम तत्व है जो शाश्वत, अक्षय तथा अमर है। दो, जन्म से लेकर मृत्यु तक जागृत स्वप्न तथा सुषुप्ति की अवस्थाओं में प्राण की जटिल क्रियाएं शरीर में व्यवस्थित रूप से निरंतर चलती रहती है। शोक, रोग या चिंताएं भी उनमें बाधा नहीं डाल पाती। हृदय स्पंदन, श्वास प्रश्वास, रक्त संचार, शौच, पाचन आदि ऐसी अनेक स्वचालित क्रियाएं हैं। देह की ये सारी क्रियाएं हमारी सचेत चेष्टा के बिना स्वतः चलती है। हमारे देह तथा मन बिना हमारी इच्छा के ही सदा बदलते रहते हैं। इस पर विचार करके हम समझ सकते हैं कि हमारा जीवन एक सतत प्रवाहशील सरिता के समान एक रहस्यमयी शक्ति है। मैं या अहम का बोध इस प्रवाह की सतह पर उठने वाले एक बुलबुले के समान है। यह चेतना जागृत अवस्था में स्पष्ट रूप से और स्वप्न में धुंधली सी प्रतिभात होती है। यह चेतना कॉन्शियसनेस जागृत अवस्था में, वेकिंग स्टेट में स्पष्ट रूप से और स्वप्न में धुंधली सी प्रतिभात होती है।
निद्रा के समय यह अचेतन में लीन हो जाती है। जीवन का एक तिहाई भाग इस अचेत निद्रा में ही बीत जाता है, परंतु अचेतन अवस्था इस मैं का मूल स्रोत नहीं है। इसका उद्गम स्थल तो वह सर्वव्यापी दिव्य चेतना है जो अविनाशी है तथा तीनों काल में विद्यमान रहती है। अचेतन जीवन शक्ति मैं को आच्छन्न की हुई प्रतीत होने पर भी उसकी क्षति नहीं कर सकती। अचेतन जीवन शक्ति मैं को आच्छन्न की हुई प्रतीत होने पर भी उसकी क्षति नहीं कर सकती। इस सत्य को जानकर हम भय मुक्त हो जाते हैं। तीन, एक अंधेरे कमरे की कल्पना करो जिसकी खिड़कियां तथा द्वार बंद है। छत के एक छिद्र से प्रकाश आकर भीतर के एक भाग प्रकाशित करता है। छत्र के एक छिद्र से, क्रैक से प्रकाश आकर भीतर के एक भाग को प्रकाशित करता है। ऊपर से देखने पर वह एक काला छिद्र है, पर भीतर के लोग उसे कक्ष के एक भाग को आलोकित करते हुए देखते हैं। मान लो कि वह छिद्र स्वयं को ही कक्ष के प्रकाशक ज्योति का स्रोत समझने लगे। हमारा मैं या अहम प्रायः ऐसा ही करता है। इस मैं की सुदूर पृष्ठभूमि में सच्चिदानंद की अनंत शुद्ध चेतना है। इस मैं, मैं विद इन इन्वर्टेड कॉमास, इस मैं की सुदूर पृष्ठभूमि में, बैकग्राउंड में सच्चिदानंद की अनंत शुद्ध चेतना है। यदि यह अहंकार भूल जाए कि यह अपने पीछे स्थित सच्चिदानंद सागर पर आश्रित है, यदि उसे इस बात का बोध न हो कि अन्य अहम चाहे वे कितने भी कम विकसित क्यों न हो, मूलतः उसी के समान है, तो वह उनके प्रति द्वेष या घृणा का भाव रखता है। ऐसा अहंकार रोगी अहम कहलाता है, सिक ईगो कहलाता है, डिसीज्ड ईगो कहलाता है। यही एक वास्तविक आध्यात्मिक आदर्श का सत्य है। Doctor Carl Jung, C J Jung कहते हैं, पूर्ण से पृथक होकर और मानव मात्र तथा अपनी आत्मा से विच्छिन्न हो जाने के कारण यह अहम रोगी हो गया है।
डॉक्टर कार्ल युंग कहते हैं, पूर्ण से पृथक होकर और मानव मात्र तथा अपनी आत्मा से विच्छिन्न हो जाने के कारण यह यह अहम रोगी हो गया है। कल हम चिंतन करेंगे अस्तित्व का दर्शन क्या है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।